आज मैं बना रही हूँ बेसन की बर्फ़ी। इसको बनाने के लिए ना तो हमें गैस जलाने की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही चाशनी बनाने की ज़रूरत पड़ेगी। बहुत ही आसान, एकदम सॉफ्ट और बहुत हेल्दी बनेगी। तो फटाफट इसको बनाना हम शुरू करते हैं। इसके लिए हमने लिए हैं एक कप चने। ये भुने हुए चने हैं। ये इस तरीके से मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं किसी भी किराना स्टोर पर। और दो तरह के चने होते हैं, एक इस तरह के होते हैं, ये देखिए छिलके वाले, और एक बिना छिलके के होते हैं, वो थोड़ा सा सफ़ेद होते हैं, लेकिन ये दोनों चने भुने हुए हैं तो इसको हमें भूनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप छिलके वाले भी ले सकते हैं, लेकिन इनका छिलका अलग कर लें। मैं इन चनों से बना रही हूँ अभी मिठाई। तो इसको हम डाल देते हैं एक मिक्सर जार में, जो चने हमने लिए थे भुने हुए। इनको भूनने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ये पहले से ही भुने हुए होते हैं बहुत अच्छे से। और अब हम इसका ढक्कन बंद करके इसको हम पीस लेंगे, एकदम पाउडर बना के तैयार कर लेंगे। तो इस तरीके से बनाएँगे मिठाई, बहुत टेस्टी बनती है और बहुत ज़्यादा हेल्दी बनती है। ये देखिए, इसको मैंने पीस लिया है, अच्छे से इसका पाउडर बना लिया है। और अब हम एक मिक्सिंग बाउल लेंगे, इसके ऊपर छन्नी रखेंगे और इसको हम छान लेंगे। आप इसे डायरेक्ट बिना छाने भी डाल सकते हैं, लेकिन छानने से क्या होता है, इसमें अगर चने के कोई टुकड़े रह जाते हैं तो वो मिठाई में फिर अच्छे नहीं लगते हैं। तो मैं इसलिए इसको छान लेती हूँ। इस तरीके से जो बड़े-बड़े टुकड़े हैं वो अलग निकल गए हैं, ये देखिए। और अब हम इसको साइड रखेंगे। फिर से हम लेंगे वही मिक्सर जार, इसमें हम डालेंगे आधा कप चीनी। तो मैंने एक कप चने लिए थे, आधा कप चीनी डाल रही हूँ। और इनको चीनी में हम डालेंगे चार से पाँच हरी इलायची। बहुत ही अच्छा फ्लेवर और टेस्ट देगा ये मिठाई को। फ्रेश इलायची ज़रूर डालें इसमें। और इसको भी हम पीस लेंगे। चीनी का हम एकदम पाउडर बना लेंगे बारीक। तो देखिए मैंने चीनी भी बिल्कुल अच्छे से पीस ली है और इसको भी हम छान लेंगे। आप डायरेक्ट डाल सकते हैं, लेकिन इसमें इलायची के जो छिलके हैं वो निकल जाएँगे इस तरीके से छानने से, और कुछ चीनी के कण बचे हैं तो वो भी निकल जाएँगे। मिठाई हमारी एकदम स्मूथ बनेगी, बहुत टेस्टी बनेगी। तो मैंने ये चीनी को भी छान लिया है, इलायची के जो छिलके थे वो निकल गए हैं। अब हम इनको बिल्कुल अच्छे से एक बार चम्मच से मिक्स कर लेते हैं सारी चीज़ों को। ये अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये देखिए बिल्कुल बहुत ही फाइन पाउडर बना है। अब मैंने ली है मलाई दूध की। ये जो घर में हमारे दूध होता है उसी के ऊपर से मलाई ली है। मैं तीन से चार चम्मच इसमें मलाई डाल देती हूँ। अगर मलाई नहीं है तो आप इसकी जगह दूध डाल सकते हैं नॉर्मल। और थोड़ा सा दूध में मैंने केसर के धागे भिगो दिए थे। इस तरीके से इसका कलर बहुत अच्छा आएगा और ये फ्लेवर और टेस्ट भी बढ़ा देता है मिठाई का। तो इस दूध को भी हम केसर वाले को इसमें डाल देते हैं इस तरीके से। और उसके बाद हम इसको बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इसमें जो हमने दूध मलाई डाली है उससे ये बहुत ही क्रीमी बनेगी और मिठाई बहुत बढ़िया बनेगी। तो इसको मैं हाथों से अच्छे से मिक्स करूँगी, चम्मच से पूरा अच्छे से मिक्स नहीं होता है। तो इसका हम एकदम डो की तरह बना के तैयार करेंगे इसको।
सारा दूध या मलाई एक साथ नहीं डालें, हम इसको धीरे धीरे ही डालेंगे। इसको हमें एकदम अच्छा सा सॉफ्ट डो लगा के तैयार करना है। इसमें ज़्यादा डालेंगे तो ये चीनी हो, होती है जो इसमें वो मेल्ट होने लग जाती है, उसके बाद ये गीला हो जाएगा। तो मैं इसको इस तरीके से एकदम अच्छा सा सॉफ्ट डो लगा के तैयार कर लिया है। और आप देख सकते हैं ऐसा ही डो हमें चाहिए मिठाई बनाने के लिए। आप इसके इस तरीके से पेड़े भी बना सकते हैं। मैंने पहले भी इस तरीके के पेड़े बना रखे हैं, उसका वीडियो मेरे चैनल पर है। और इस तरीके से ये देखिए बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और मैं आज इसके पेड़े नहीं बना रही हूँ, मैं इसकी आज बर्फ़ी बना रही हूँ। बर्फ़ी बनाने के लिए मैंने एक कंटेनर के ऊपर से फॉइल पेपर डाल दिया है इस तरीके से। बटर पेपर, फॉइल पेपर कुछ भी आप इसमें रख सकते हैं। और उसके बाद इस मिश्रण को हम इसमें डालेंगे और इसको हम अच्छे से फैला लेंगे पूरे कंटेनर में। तो मैं एक चम्मच लूँगी और चम्मच की मदद से इसे अच्छे से फैलाएँगे। चम्मच में थोड़ा सा घी लगा सकते हैं अगर इसमें चिपक रहा है तो मिश्रण, नहीं तो ये इस तरीके से दबाते हुए इसको अच्छे से फैलाएँगे। बराबर कर लिया है मैं उन्हें पूरा मिश्रण इस कंटेनर में, ये देखिए इस तरीके से। और अब हम इसमें थोड़ा सा बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं, ऊपर से पिस्ता, बादाम, आपको जो भी ड्राई फ्रूट आपके पास है और आपको पसंद है। हल्का सा इसे भी हम दबा देंगे तो इस तरीके से दबाएँगे तो बिल्कुल अच्छे से इसमें सेट हो जाएगा। और इसके बाद हम इसे पंद्रह मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे सेट होने के लिए। तो पंद्रह मिनट हो गए हैं, मैंने इसको फ्रिज में से निकाल लिया है और ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो गया है। हम इसे एक इस तरीके से बोर्ड के ऊपर निकालेंगे तो ये बहुत ही आसानी से निकल जाएगा, क्योंकि इसमें मैंने फॉइल पेपर लगा रखा है तो बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती है। इस तरीके से अब हम इसका फॉइल पेपर हटा लेंगे। ये देखिए फॉइल पेपर हटा दिया है और एकदम बहुत ही बढ़िया तरीके से ये मिठाई सेट हुई है। और इसे मैं एक प्लेट या थाली में रख लेती हूँ और अब इसके हम काट लेंगे। अपने मनपसंद पीसेस आप इसके काट सकते हैं, जैसे आपको पसंद है, छोटे बड़े जिस भी आकार में आपको बर्फ़ी के शेप में या आप इसे इस तरह इस क्यूब के शेप में काटें तो जैसे आपको पसंद है आप इसे काट सकते हैं। बहुत ही सॉफ्ट बनी है, काटने से ही पता चल रहा होगा कितनी सॉफ्ट बनी है और एकदम मुंह में जाते ही घुल जाएगी। बहुत हेल्दी भी है, इसमें हमने घी का यूज़ नहीं किया है और ना ही इसको गैस जलाने की ज़रूरत पड़ेगी। इसको बनाने में चीनी चाशनी बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, फटाफट बन जाती है। जब भी आपको कुछ मीठा खाने का मन करे फटाफट इसको बना के तैयार कर सकते हैं। इसमें बहुत सारा प्रोटीन होता है, क्योंकि चने खाने बहुत ही हेल्दी होते हैं खाने के लिए और खाने चनों को ज़रूर खाना चाहिए इस तरीके से, नहीं तो इस तरीके से मिठाई बना के भी खा सकते हैं। तो आप इसमें चीनी की जगह गुड़ भी डाल सकते हैं और हेल्दी बनाना चाहते हैं तो इसको। ये सारी मिठाई हमारी बन के तैयार हो गई है। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।